नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका तैयारी जीत के चैनल पर कल आपकी परिक्षा है और आपकी परिक्षा की तैयारी है तूप अभ्यास के रूप में मैं 29 जुलाई 2018 का इतिहास का प्रशन पत्र जिसमें कुल 60 प्रशन पूछे गए थे साहयक अध्यापक की परिक्षा में यूपी पीसस द्वारा जो है कराई गई थी ये परिक्षा तो इसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से प्रशन पूछे गए काफी बहतरीन और काफी स्ट बोतिंग कोशन भी रिपीट हो जाए क्योंकि लेटेस्ट इक्जाम से रिपीट होने की संभावना अधिक रहती है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को इतिहास वर्ग का जो है ये पेपर है कुल साथ प्रशन है इन में से किने भारत में प्रागेतियासिक अध्यान को आरम करने का स्रे दिया जाता है सही जवाब है रोबर्ट ब्रूस फूट रोबर्ट ब्रूस फूट ठीक है और व्याक्या जो है आप वीडियो को रोक करके पढ़ सकते हैं क्योंकि हमें पूरे साथ कोश्चन वह भी बीस मिनट के अंदर खितम करने हैं ज्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना है हम सिर्फ प्रशन पढ़ेंगे और उसका उत्तर जानेंगे हडडी की मात्र देवी मूर्ति प्राप्त हुई है कहां से विंद्य घाठी के उच्पूर पाषान काल से दो और अगला प्रषन है धौला वीरा के निम्नतम प्रथम चरण का जमाव किस संस्कृति से संबंदित है यहाँ पर चार ओप्शन है नव पाशानिक संस्कृतिक पाहडपा ग्रामिंड संस्कृति विक्सित हडपा संस्कृति उत्तरवर्ती हडपा संस्कृति इसका सही जवाब है धोला वीरा के प्रत्थम चरण का जमाव विक्सित हडपा संस्क्रिप्ती से सम्बंदित है यह गुजरात में कच्छ के रण में स्थित है इस नगर की योजना समनांतर चतुरभुज के रूप में की गई है कि आगे बढ़ते हैं किस पूरा इस्थल के दुर्ग में साथ अगनी कुंड प्राप्त हुए है अगनी वेदिका पर प्रशनाता है तो लोथल और काली बंगा से अगनी वेदिका के साक्ष प्राप्त हुए लेकिन साथ अगनी कुंड प्राप्त कहां से हुए लोथल से ठीक है तीन शवों का युग्म शवाधान कहां से प्राप्त हुए लोथल से डौक्यार्ड कौन सा था हडप्ता का लोथल बंदरगा तो लोथल इंपोर्टेंट है पता होना चाहिए आपको भोगवा नदी के किनारे बस नेते तुम्हें हुआ लोथल इंपोर्टेंट रहेगा आपके एक्जाम के लिए निम्न हडप्य स्थलों में से किन में चावल की खेती के प्रमान मिले हैं काली बंगा मोहंजोडो लोथल सुर्ख को टड़ा इस तरह का कोश्चन यूबी फीसेस में आप से पूछा जा सकत है कल की परिक्षा में सही जवाब है option a केवल एक और दो काली बंगा और लोथल अगर कोशन पूछ ले जाए कि युग्म सवाधान के साक्षे कहां से मिले हैं काली बंगा लोथल अगनी वेदिका के साक्षे कहां से मिलें काली बंगा लोथल काली चूडियों के साक्षे कहा से मिले काली बंगा इसलिए उसका नाम काली बंगा रखा गया ठीक है पता होना चाहिए आपको काली बंगा राजस्थान लोथल गुजरात लोथल काली मंगा और रंगपूर से चावल के दाने मिले हैं जिन से धान की खेती होने के प्रमाण मिलता है बूचर खाना छेतर का साक्षे कहां से प्राप्त हुआ है महदहा से महदहा, दमदमा, सराय नाहर राय, लिखाईया इससे कोशन्स हर बार घुमा फिरा करके यूपी पीसेस में पूछे जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इन चारों जगहों से क्या-क्या मिला हुआ है सिंदु घाटी सब्वैता पर टॉप 35 कोशन्स मैंने कराया थे और उसमें ये सारे प्रश्न थे ठीक है मेहदाहा दमदमा लिखाईया सराय नहर राय बेलंग घाटी सभी चीजों को मैंने तयार कराया है मेहदाहा उत्तर प्रदेश भारत में मध्य पाशानकाल प्राचिंतम इस्थल है यह एक गोखुर धीलिय किनारे बसा हुआ है यह है खुदाही में 60 सेमी मोटा अधिवासिय निच्छे प्राप्थ हुआ है जिसमें निवास और बूचर थाना अलग-अलग बने हुए है इसके अलावा मेहर गड़ से भी प्रश्न बन सकता है याद रखिएगा हडपा संस्कृति की पूर्वी सीमा थी आलमगीरपूर अब देखिए उत्तर प्रदेश का आलमगीरपूर सबसे पूर्वी सीमा उत्तर के दिशा में सबसे उपर की तरफ जम्मू कश्मीर पश्चिमी सीमा जो है सुत कांग डोर बलुचिस्तान में पड़ेगा आज सबसे पूर्वी सीमा है सबसे सी आगे बढ़ते हैं व्याखिया आपने पड़ ली होगी दायमाबाद सबसे दक्षणी हिस्सा यहीं पता होना चाहिए रिगवेद के किस मंडल में गायतरी मंत्र लिखा गया है चतुर्थ द्वित्य प्रथम त्रित्य सही जवाब है आप्शन सी त्रित्य व्याखिया वीडियो को रोकर पड़ लीजिएगा नारायन के साथ विश्णु के तादात्मे का प्राचिंतम उल्लेक प्राप्त होता ह युए आरन्यकसे उनमे से कौन वैदिक सूर्य देवता नहीं थे विश्व कर्मा जब कि यह तीनों ही नाम सूर्य के हैं विश्व कर्म सभीता सावित्री विष्व कर्मा जो है सूर्य देवता नहीं थे कनिश्क दोध-धर्म के किस संप्रदाय का अन्वियाई था टो वह महायान के जो है अन्वियाई थे ठीक है कनिश्क कुशाणवंस का महांतम साशक था कि उसने बहुत धर्म का मुक्त हिर्दय से संपोशन और संरक्षन किया कनिश्क बहुत धर्म के महान संप्रदाय का उन्वियाई बन चुका था ठीक है और गांधार शैली मतुरा शैली कुशान काल में ही जो है काफी प्रसिद्धी हासिल की थी यह भी याद रखिएगा प्र नहां दिया था गौतम बुद्ध जैन धर्म इनसे रिलेटिट प्रश्न अक्सर पूछे ही जाते रहे हैं इसलिए ध्यान रखिएगा भगवान बुद्ध ने अपना पहला उप्देश रिशी पतन में दिया था और इसको धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया ठीक है याद है मेग स्थिनीज के लेखन में उलेखित एगरणों मोई कौन थे एगरौनों वही मेग स्थिनीज की जो है पुस्तक थी इंडिका ठीक है ध्यान रखिएगा और नगर के अदिकारी यहां पर ऑप्षिण डी होगा है इसकी पुस्तिका का वंडर्ण है इंडिका कोई बार क कि टिवर विडियो को रोप करके पढ़ने कि गुप्त समवत 61You त का मतुरा इस्तंब लेक संभंदित है चंद्र गुप्त दूद्ध्य से कि मत्हुरा इस्तंब रेक चंद्रूप द्युद्य से सब्सक्ता या और इसी के सासंकाल में गुप्त समराज्य अपने चर्मो कर्ष पर पहुंचा था सती प्रथा का प्रथम साक्ष भी यहीं से मिला यह भी यादर किया एरण अभिलेक से राज राज प्रथम की माता का क्या नाम था यह थोड़ा अनाइस्पेक्टिड कोश्चन है वान वन महादेवी पहली बार सायद पूछा गया यह कोश्चन इन में से किस चोल साशक की उपाधी गंगे कौंड थी राजेंदर प्रथम बंगाल की खाड़ी को जील में परिवर्टर करने का दुसाहस किस चोल साशक ने किया यह भी प्रशना आ जाता है याद रखिएगा तो राजेंदर प्रथम इसका सही जवाब है पूर्ण स्रिलंका को किस ने विजित किया राजेंदर प्रथम जबकि राज राज ने स्रिलंका के कुछ हिस्से को अपने अधिन किया था पूर्ण स्रिलंका को इंडोनेशिया को राजेंदर प्रथम ने अपने अधिकार में ले लिया था आगे बढ़ते हैं और इसके लावा चोल सामराज्य से एक कोशन ओर बनता है कि उपरी तोर पर केंदरी करित लेकिन इस्थानिय स्थर पर पंचायती राजविवस्था की संभावना या फिर अंश कहां दिखाई पड़ते हैं किस प्रशाशन में चोल सामराज्य के प्रशाश है आठ तरंग है राज तरंगनी के तरंग में कुल कितने तरंग है आठ कहां की जानकारी देता है जम्मू कश्मीर के प्रशाशन की ठीक है और यहां प्रशन पूछा है कि दूत्तिय राज तरंगनी के रचनाकर कौन थे तो जोन राज ठीक है और प्रथम जो राज तरंग बाज्चेन किजिए मुःमद बीकासिम महमुद गजनवी तैमूर छंगेश खाँ को मत सही ज्जाब होगा ओप्षन विड्या इस सब्से पहले महमुद बीकासिम शाक्षिन काल के संदर में व्यवस्तित करना है मोंध बिन कासिम महमूत गजनवी टैमूर चंगेज का फिर टैमूर यह देखें एम तुरह कि कारेकाल चेहां आप जाये हैं तुरह क्राइप बढ़ाते हैं प्रित्वी राज चौहान ख्वाजा मुईनुदिन चिस्ती के समकालिन थे ग्यासुद्दीन तुगलक निजामुद्दीन ओलिया के समकालिन थे सही जवाब है दोनों ही बिल्कुल सही है व्याख्या को वीडियो को रोक करके आप पढ़ सकते हैं आगे बढ़े कुवत अल-िसलाम मस्जिद का निर्माइड किसने कराया कुटूबदीन एभक ने कुटूबदीन एभक ने 1192 गुस्वीays में सुरू कर वाया था कुवत अल-िसलाम दिल्ली की प्रसिद कुटूमिनार के पास है इल्टू तमिश के विशे में निमलिकित कत्नों में से कौन सा सही है इल्टू तमिश ने अपना प्रभुत्व की माननेता खलीफा द्वारा प्राप्त की और इल्टू तमिश ने बंगाल सुल्तान गया सुद्दीन को हरा कर लखनोती पर अधिकार किया दोनों ही सही है व्याख्या पढ़ लीजिएगा प्लावदिन खिल जी के आकर्मन के समय देवगुरी का यादव साशक यह रिपीट कोश्चन है यूपी पीसेस में पुछा जा चुका है राम चंद्र थे वर्षकाल दे रखा है सुल्तान जलालुद्दिन खिल जी की हत्या खिज्र खा ने दिल्ली का सिहासन ग्रहन किया कब सिकंद्र लोदी ने एक नगर आगरा की स्थापना कब की और कन्योज का यूद तो यहाँ पर जो सही सुमेल नहीं है वो है ऑप्शन डी कन्योज हुआ था और कन्योज या बिलग्राम दोनों बाते की है 17 मई 1540 इस्वी में हिमाईयू और शेर्षां के मद्दे हुआ था और हिमाईयू पराजित हुआ था सुमेल करना है क्रम में लगाना है तैमूर का आकर्मण सांकेतिक मुद्रा का प्रशल्न मोहमत बिन तुगलक द्वारा किया गया था बाजार नियंतरण नीती मलिक छट्जू का विद्रो बाजार नियंतरण नीति अलाउदिं खिल अंतरन निति फिर आएगा सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन और फिर आएगा तैमूर का आख्रमण। वर्षकाल आप देख सकते हैं। मुहमत बिन तुगलक का 1330 इस्वी में जो है प्रचलन किया गया सांकेतिक मुद्रा का और यह योजना असफल योजना थी उसकी राजधानी का तबादला भी इसने जो है किया था परिवर्टन किया था स्थाना अंत्रण सेख सलीम चिस्ती की दरगा कहां इस्तित है फतेपूर्ष सीखरी यह एक सूफी संत्थ थे आगरा किला दिल्ली का लाल किला कुतुब मिनार ताज महल इनकी निर्मार तिति के अधार पर इनको जो है करम में लगाना है सही जवाब है Option B, सबसे पहले होगा आपका कुतुब मिनार, उसके बाद होगा आपका आगरा का किला, फिर होगा दिल्ली का लाल किला और फिर होगा ताज महल Option B is the right answer किरोरी, सब्द किसकी प्रशास्थनिक व्यवस्था में राजस्व अधिकारी के लिए प्रियुक्त किया जाता था 73 इसवी में बंगाल बिहार और गुजरात को छोड़कर संपूर्ण उत्री भारत में करोडी किरोरी नामक एक अधिकारी की न्युक्ति की थी विजे नगर समराज्य के साशक क्रिष्ण देव राय ने संद्रक्षन दिया था किसे बल्लभा चार्रे को और अश्ट दिग्गज अश्ट दिग्गज जो आठ प्रसिद्ध कभी थे वो भी इसी के साशनकाल में थे याद रखेगा अश्ट दिग्गज इसके लावा एक और प्रश्ण बनता है कि अश्ट प्रधान किस से संबंदित है तो अश्ट प्रधान जो है सिवाजी के प्रशासन से संबंदित है और अश्ट दिग्गज क्रिष्ण देव राय विजे नगर समराज्य के साशक से संबंदित है पल्लवाचार्य भक्ति कालिन सबुन धारा की कृष्ण भक्ति साखा के आधारिस्थम और पुष्टी मार के प्रणेता माने आते हैं इसके अलावा अमुक्त माल्यद जो है वो कृष्ण देव राय की रचना है कौन सा युग्म सही सुमेल नहीं है बल्बन मारको पोलो मारको पोलो बल्बन के काल में नहीं आया था ठीके इसके बारे में जो है व्यक्या दी हुई है बाकी तीनों पढ़ देता हूं में देवराज जित्ते के समय आया था अब्दुर्रजाप मुहमद बिन तुगलक के काल में आया था स्री संप्रदाय किस धर्म से संबंदित है सही जवाब है वैशनव धर्म के चार संप्रदायों से संबंदित है इसके लावा एक और प्रश्ण बनता है कि आयनार और नैनार ठीक है आयनार और नैनार तो नैनार और आयनार को भी अच्छे से याद रखिएगा अकबर के शाशनकाल में प्रशलित एक दाम दशमलव मुद्रा में कितने पैसे के बराबर था सही जवाब है उप्षन ये मीरे तुजुक से तातपर्य था मीरे तुजुक या मीरे तोजक धर्मानुष्ठान अधिकारी था इसका कार्य धार्मिक उत्सव आदी का प्रबंद करना था निम्न घटनाओं को काल क्रमानुसार व्यवस्तित कीजिए और नीचे दिये गए कूट का प्रियोग कर सही उत्तर का चैन कीजिए खुर्रम का विद्रो चौसा का यूद धर्मत का यूद खुसरो का विद्रो सही जवाब है option D पहले आएगा दो चौसा का यूद फिर आएगा खुसरो का विद्रो उसके बाद आएगा खुर्रम का विद्रो और फिर आएगा धर्मत का यूद व्याख्या आप देख सकते ह चौसा कायूद 1549, धर्मत कायूद 1658, खुश्रो कायूद रो 1606 अकबर के सासिनकाल में उपज का कितना परतीशत भूराजस के रूप में किसानों से लिया जाता था option C पैबाकी शब्द से तात्पर्य था भूमी पैबाकी शब्द का तात्पर भूमी शब्द से है और यह विवस्ता औरंगजेब के शासिनकाल में की गई निम्न में से किस कृति को उसके फार्शी अनुबातकों द्वारा रजम नामा सीर्शक दिया गया महा भारत ठीके लिलावती एक इसके गणित से संबंदित जो है रचना है लिलावती याद रखिएगा फैजी अकबर के समय का जो है एक स्रेष्ट कभी था और इसने अनुवाद विभाग की स्थापना की थी और अकबर के आदेश से महा भारत के विविन भागों का फार्सी में अनुवाद किया जिसका नाम रखा गया रज्म नामा भारत में पूर्त गालियों द्वारा प्रात किये गए इस्थानों को उनके वर्षों से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिये गए कूट का प्रियोकर सही उत्तर का चैन करिए सही जो आप है ओप्शन डी काली कट का होगा पंदरा सो कन्ना नोर का होगा पंदरा सो दो धाबोल पंदरा सो बाइस पुन्नानी पंदरा सो पच्चिस व्याख्या आप वीडियो को रोक करके देख सकते हैं निम्न में से किस इस्थान को 1661 इस्वी में पुर्तगाल द्वारत दहेज स्वरुप अंग्रेजों को दिया गया बंबई ठीक है दस पॉंड के वार्षिक किराये पर इस चिंडरिया कंपनी को जो है दे दिया गया था पुर्तगालियों ने अपनी राजकुमारी कैथरीन ब्रेगेंजा का नाम याद रखिएगा उसका विवा ब्रिटेन के राजकुमार चार्ल्स द्वित्य से किया था और दहेज में बंबई दिया कौन सही सुमेलित नहीं है ब्लैक होल घटना प्लासी का यूद बक्सर का यूद देवगाउं की संधी ध्यान से देखिए उत्तर देखते हैं इसका ओप्शन डी अठारा सो तीन इसी में अंग्रेजों से देवगाउं की संधी की और तदा कटक वर्धा नदी के पस्मी बाकों अंग्रेजों को सौप दिया गया तो डी जो है वो सही सुमेल नहीं है यह अठारा सो तीन होना चाहिए यहां पर ठीक गटना क्या थी मैं जानना चाहता हूं कि यह ब्लैक होल गटना क्या थी हिंदू विध्वाप पुनर्विवा अधिनियम पारित हुआ था कब इश्वर चंद्र विध्या सागर के प्रयासों के फल्स औरूप 26 जुलाई 1856 को हिंदू विध्वाप पुनर्विवा अधिनियम पारित हुआ और लॉर्ड कैनिंग इस समय जो है वाइसराय थे गवर्णर जनरल थे मंजूरी मिलने बाद कानूनी बनाकर पारित किया और इस अधिनियम के तैट विध्वा विवाप को वैद करार दिया है इनसे पैदा होने वाले बच्चों को वैद माना गया गवर्णर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग 1857 के विद्रों के समय मुगल साचक कौन था खाफी इजी प्रशन है बहदूर साजफर और इनको कहां भेज दिया गया था रंगुन ठीक है यह भी याद रखिये है और इन्होंने समर्पन जो है किसके समक्ष किया था लेफटिनेंट डबलू एस आर हटसन के समक्ष पीस सि सब्सक्राइब को बिहार में 1857 के विद्रों के नायक थे कुमर सिंग जगदीशपूर से निम्न घटनाओं पर विचार कीजिए इन्हें काल क्रामानुंसार विवस्तित कीजिए और नीचे देगए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चाहिन करें सिरी रंग पठनम की संदी सूरत की संदी सलवाई की संदी बैसीन की संदी काफी common question है यह जो हमेशा पूछा जाता रहा है UPPCS में देख सकते हैं option B होगा इसका option B सबसे पहले होगा सूरत की संदी फिर हुई आपकी सलबाई की संदी फिर हुआ स्रीरंग पतनम की संदी और फिर बसीन की संदी जिसको बसई भी कहा जाता है तो सबसे पहले होगा 2 फिर 3 फिर 1 और फिर 4 इन में से किसने भारत में बैप्टिस्ट मिशिनरियों की गतिविदियों को विनाशक माना वैले जली ने भारत में लौर्ड वैले जली ने बैप्टिस्ट मिशिनरियों को उसकी गतिविदियों को विनाशक माना है क्या है माना था वेले जली के जाशनकाल में भारत में साहायग संदी की पत्रती की शुरुआत हुई श्रू पर्थम भारत में साहयग व्याक्या आप पढ़ सकते हैं वीडियो को रोप करके डल होजी के पहले विले का सिद्धान्त को किस राज्य पर लागू किया जा चुका था इसका आंसर जो है स्टार बना रखा है यानि कि कुछ आयोग ने गलत जो है उत्तर इसमें दिया होगा ध्यान से देखें इसका व् सुरपतिपादित व्यवगत सिद्धान्त विले नीती के तहत अंग्रेजी सामराज्य में विले होने वाला सरवपर्थम राज्य सतारा था 1848 इसवी इसके पश्चात करमस जैतपूर बुंदेलखंड संबलपूर जो कि आज का उडिसा में है 1849 इसवी में बागाट हिमाच परदेश 1850 इसवी में उदयपूर मद्यप्रदेश 1852 इसवी में जहासी 1853 इसवी में और नाखपूर 1854 इसवी में यह इंपोर्टेंट है क्योंकि यह भी यूपी पीसेस में पूछा जा चुका है कोश्चन कई बाहर ठीक है तो इनका वर्ष काल याद रखेगा और इंप तुशाशन का अरोप लगा कर ब्रिटीस सामराज में मिलाया गया था यह मुझे कमेंट करके बताईएगा वर्ष काल क्या था लंदन में इस्ट इंडिया अशोशेशन कि स्थापना किस ने की थी दादा भाइ नोरोजी ने इस्ट इंडिया असोशियेशन की स्थापना जादा भाई नौरोजी ने की थी कि 1866-67 में बाकी इनको राजनीति का पितामहा कहा जाता है जग्रेट भारत का वयो विरित पुरुष ठीक है काफी सम्मान की दृष्टी से इनको देखा जाता है आधुनिक भारत के इतिहास के संदर्व में दादा भाई नौरोजी जी को भारत की जंगर्ना 1891 में जंगर्ना आयुक्त कौन थे बैंस सुमेल करना है 1854 इस्वी में और एक तरफ है डिस्पैच और आयोग यह कोशन भी रिपीटिट कोशन है पूछा जा चुका है यूपी पीसेस में सही जो आप होगा ऑप्शन ए मैं बोल देता हूं 1854 आपका सुमेल होगा सिक्षा पर चाल्स वुड का डिस्पैच ठीक है ऑप्शन भी 1882 इस्वी सुमेल होगा आपका हंटर सिक्षा आयोग से ऑप्शन सी 1904 इस्वी जो है आपका सुमेल होगा भारतिये विश्व विध्याल्या दिनियम लौड कर्जन क होगा आपका सैडलर विश्व विध्याल्या आयोग से ठीक है तो एक होगा एक बी का होगा तीन सी का होगा चार और डी का होगा दो कि व्याख्या आप पढ़ सकते हैं कि दक्षिनेश्वर संबंदित हैं किससे रामकिष्ण प्रमहंस से और दक्षिनेश्वर पश्चिमंगाल के 24 परगना जिले में हुगली नदिये किनार्य वस्तित हैं कि रामकिष्ण परमहंस मिशन स्वामी विवयकानंद ने जो है आरम किया था इन में से कौन देवबंध स्कूल से नहीं जुड़े थे शाह अब्दुल अजीज कि व्याख्या को जोरूर पढ़ें देवबंध स्कूल पर प्रश्चन अक्सर पूछ लेता है कि दारुल उलुम पर भी प्रश्चन बन सकता है कि आए बढ़ते हैं भारतिये राश्टिये कॉंग्रेस के उदारवादी युग में भारतिये क्लैंड इस्टोन की उपाधि कि इसे दी गई है दादा भाई नौरो जी दूसरा प्रश्चन इनकी व्याख्या पढ़ लीजिएगा यह गोपाल कृष्ण गोखले और महात्मा गांधी के सलाकार भी थे भारत में कॉंग्रेस की राजनिती का अधार इनको जो है माना जाता था तैयार किया था इन्होंने न अच्छा था बीजी तिलक अरविंदो घोष जेल नहेरु एस सी बोस और दूसरी तरफ है रचनाये तो कौन सही सुमेल नहीं है वो है था पिस्अ कि से सही सुमेल नहीं है श्प्रिंग इंग किसकी है तोय की हुप अटॉय चिकर बाकि तीनों सही सुमेल है बालंगातर ति तुमन यूनिटी चुहारलान लेहरों की दा यूनिटी आफ इंडिया और सुभास चंद्र बोस की कि कमेंट करके बताएंगे या कि निव्ण में से कौन सा यूगम सही सुमेल नहीं है कि जो सही सुमेल नहीं है वो है कि ऑप्शन कि ऑप्शन है क्योंकि ऑप्शन ऑल इंडिया किसान सभा जो है वो महात्मा गांधी से संबंदित नहीं है बाकि तीनों आत्मिय सभा 1815 राजा राम मोहन रोय फॉर्वड ब्लॉग अठारा सो उन्तालिस कि सुभास चंद्र बोस माफ किजिएगा फॉर्वड ब्लॉग जो है उन्निस सो दशक में जो है इस्थापित की गई थी इसका इक्जेक्ट इयर मुझे याद नहीं है राम किष्ण परम्हेंस मिशन अठारा सो सतानवे विवेका नन आत्मिय समा राजा राम मोहन रोय अठारा सो पंद्रा और और अल इंडिया किसान सभा महात्मा गांधी चमा किजिएगा दोस्तों 1849 मैंने बोल दिया था 1949 में जो है फॉरण बुलग की जो है इस्थापना की थी सुभाजचंद्र बोज जी ने ठीक है और और अल इंडिया किसान सभा जो है वो आपका 11 अप्रेल 1936 को लखनव में अखिल भारते किसान सभा किस्थापना की गई स्वामी सहजानन्द सरस्वती इसके अध्यक्ष थे एंजी रंगा इसके महा सचीव चुने गए और 1936 में इस दिन को किसान दिवस के रूप में मनाने का निर्णे लिया गया जो प्रतेग एक सितंबर को मनाया जाता है वर्तमान में भी महात्मा गांधी के संबंद में निमेलिकित कत्मों मेंसे कौन सासיी है वर्स उन्नीस सों बीस में इन्होंने और स्थापना की जिसका मुख्य उद्देश्य भारतियों को सूती वस्त्रों की प्रतियाकर्शित करना था स्थापना की फिर कांगे वड़तें एकसो निन चास्वा प्रशम देख्थेंख्यों ने स्वाधीन भारत की और इस्थाई सरकार का घठन की गोष्णा कब की थी यह की थी 21 अक्टूबर 1943 को ठीक है सुभाचंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंद्र भारत की और इस्थाई सरकार का गठन किया जिसके मंत्रियों में एच्सी चटरजी वित में अईयर प्रचार लक्ष्मी स्वामिनाथन इस्तियों के विभाग इत्यादी सामिल थे बोस ने अईस्थाई सरकार का मुख्याले रंगून में बनवाया जिसका जर्मनी तथा जापान ने समर्थन भी किया अन्तिम प्रश्ण जो इस टेस्ट में जो है आपके लिए है और जो पूछा गया था 29 जुलाई की परिक्षा में इतिहास वर्ग के अभ्यारतियों से वह है वर्स 1947 में भारत विभाजन के बाद किसे संयुक्त रक्षा समिती जिसे सैनिक कर्मचारियों हतियारों युद साम समगरियों के विभाजन की जिम्मेदारी सोपी गई थी सर्वोच सैनापती बनाया गया सही जवाब है रेट क्लिफ रेट क्लिफ थे व्याख्या पढ़ सकते हैं तो इस तरीके से यह कोशन पूछे गए ज्यादा कटिन कोशन नहीं थे लेकिन जो काल क्रम में जो लगाने वाले प्रफशन थे वो थोड़े बहुत आपको परिसान कर सकते हैं यूपी पीस की परिक्षा में अगर आप सीरेस कैंडिडेट हैं और काफी अच्छे से आपने तयारी की है तो कोई परिसानी नहीं आएग ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्का सब्सक्राइब धन्यवाद और आपको आपकी परिक्षा के लिए हार्दिक शुक्त काम नहीं धन्यवाद